जी हाँ नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल टेक संतोष में आपका स्वागत है और मेरा नाम संतोष, मैं हूँ आपका चीता दोस्त। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों के लिए अब तक की सबसे बड़ी खुशखबरी सरकार ने जारी कर दी है। जी हाँ, किसानों को यही इंतजार था कि दीपावली से पहले सरकार यहाँ पे क्या किसानों को क्या खुशखबरी देने वाली है। तो फाइनली दोस्तों सरकार ने यहाँ पे दे दिया है खुशखबरी, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो है काफ़ी दिन से ओवरऑल बता दें तो लॉकडाउन से ही किसान इसी के इंतज़ार में थे कि सरकार यहाँ पे कब खुशखबरी देगी लॉकडाउन के बाद, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से बहुत सारे ऐसे किसान भाई हैं जिनको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सभी किसानों को आर्थिक नुकसान हुआ है। जी हाँ, जो कि आपको भी पता है। तो यहाँ पे सरकार ने बड़ा डिसीजन लिया, सभी किसानों को चार हज़ार रुपया जो है भेजने का बड़ा ऐलान किया है। हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि किन किसानों को चार हज़ार रुपये मिलेगा और यहाँ पे कुछ नए अपडेट भी जारी किए हैं जिसमें कि इन किसानों को अब जो है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का इस योजना के तहत कोई भी पैसा नहीं मिलने वाला है। इसकी नई लिस्ट भी जारी हो चुकी है दोस्तों। टोटल जो टोटल बजट बनाया गया दोस्तों यहाँ पे जो है इतना करोड़ किसानों के खाते में सरकार यहाँ पे जारी करने वाली है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताने वाले हैं। बस वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत जो अपडेट आ रही है कि दीपावली के शुभ अवसर पर किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों के लिए मोदी सरकार को बहुत बड़ी खुशखबरी सरकार ने जारी की है। अब सभी किसानों को चार हज़ार रुपये मिलेंगे। जी हाँ, चार हज़ार रुपये जो है एक साथ सरकार यहाँ पे सभी किसानों के खाते में जारी करने वाली है। आपको बता दें कि यहाँ पे जो है छठी किस्त और सातवीं किस्त एक साथ जारी करने वाली है। जी हाँ, अगर वो अगर आप नए किसान हैं तो अगर आपका पहला किस्त मिल चुका है तो दूसरा और तीसरा किस्त जो है आपको एक साथ जारी करने वाली है। तो इसके लिए किन किसानों को यहाँ पे भेजने वाली है और किन किसानों को नहीं मिलेगा इसके बारे में भी हम आपको पूरा डिटेल में बताने वाले हैं। तो यहाँ पे जो सरकार ने बड़ा डिसीजन लिया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन है। जैसे कि छठी और सातवीं किस्त एक साथ जारी करने वाली है और कुछ ऐसे भी किसान हैं जिनको इस योजना से वंचित रखा जाएगा। तो ये आपने देख सकते हैं दोस्तों कि ये सरकार के द्वारा कितना बड़ा डिसीजन लिया गया है कि कुछ ऐसे भी किसान भाई हैं जिनको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, मतलब इस योजना से वंचित रखा जाएगा। तो इसके बारे में भी हम आपको बताने वाले हैं कि वो कौन किसान है, क्या आप तो नहीं, तो इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे। तो वंचित रखा जाएगा और इस योजना का लाभ नहीं दिया जाएगा। सैंतालीस पॉइंट बाईस करोड़ किसानों के खाते में सरकार यहाँ पे जारी करने वाली है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के दो हज़ार रुपये की अगली किस्तें। चलिए पूरी जानकारी हम आपको बताते हैं। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का के तहत किसानों का काफ़ी दिन से इंतजार था। जी हाँ, काफ़ी दिन से किसान इंतजार कर रहे थे कि अगली किस्तें जो है किसानों की कब आएगी। आखिर किसानों का जो है यहाँ पे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों की सातवीं किस्त जो यानी अगली किस्त अब जो है कब आएगी, तो सरकार ने इसके ऊपर बड़ा फैसला लिया है। और यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि दीपावली, जी हाँ दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि दीपावली से पहले अब देख सकते हैं दोस्तों कि दीपावली से जो है पहले किसानों के खाते में सेवन्थ किस्त मतलब सातवीं किस्त जो है वो जारी करने वाली है। इससे पहले भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का पैसा जो है इससे पहले अगस्त में, जी हाँ अगस्त में जो है छठी किस्त जो है किसानों के खाते में जारी की गई थी, लेकिन अब उस टाइम जो है सभी किसानों के खाते में छठी किस्त नहीं आ पाई थी। तो यहाँ पे अगर एक सर्वे के अकॉर्डिंग यहाँ पे बताया गया है कि 60 परसेंट किसानों के खाते में अभी तक छठी किस्त नहीं मिली है। जी हाँ सॉरी, यहाँ पे 60 परसेंट किसानों के खाते में ही यहाँ पे बताया कि 60 परसेंट किसानों के खाते में छठी किस्त अभी तक मिला है। जी हाँ, सिर्फ 60 परसेंट किसानों के खाते में ही छठी किस्त सरकार ने जारी की है, मतलब 40 परसेंट किसानों के खाते में अभी भी छठी किस्त सरकार ने नहीं जारी की है। तो ये जो है एक सर्वे के अकॉर्डिंग बताया गया था, जो कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम आपको बता दें दोस्तों कि अभी तक नहीं मिले है, तो सरकार ने इस बार बड़ा डिसीजन लिया है और सभी किसानों के खाते में जो पैसा है जो कि एक साथ भेजने का बड़ा फैसला लिया है। किसानों को मिलेगा, जिन यहाँ पे बताया गया है कि मिलेगा। यहाँ पे आपको बता दें कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी नई लिस्ट जारी हो चुकी है। जी हाँ, एक डिसीजन लिया गया है कि किसानों को, किन किसानों को नहीं मिलेगा अब हम आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे बताया गया है कि जिन किसानों को, जो किसान सरकारी नौकरी करते हैं, हाँ वो किसान ही हैं, खेती ही करते हैं, लेकिन सरकारी नौकरी करते हैं तो उन किसानों को नहीं मिलेगा। जी हाँ, जो इनकम टैक्स का भुगतान करते हैं उन लोगों को भी नहीं मिलेगा, अगर वो चाहे वो खेती भी करते हैं लेकिन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है कुछ आ, मेयर हैं, जज हैं, ये सब इस प्रकार के जो हैं उन लोगों को इस योजना से वंचित रखा जाएगा। अब चलिए हम आपको बताते हैं कि लिस्ट में कैसे किसान चेक कर सकते हैं अपना नाम। लिस्ट में नाम चेक करने से पहले किसान भाई को सब यहाँ पे सबसे पहले आपको ये करना होगा कि सबसे पहले चेक करना होगा कि आपके रिकॉर्ड में कोई फॉल्ट तो नहीं है, ठीक है। क्योंकि अगर कोई भी फॉल्ट होगा तो आपको इस योजना का लाभ डायरेक्ट नहीं मिलने वाला है, इस चीज़ के लिए आप समझ जाइए। तो सबसे पहले आपको आधार, आधार एडिट फ्यूचर रिकॉर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा। जी हाँ, यहाँ पे चलिए हम क्लिक करके हम आपको पूरा डिटेल में दिखाते हैं। तो सिंपली हमने यहाँ पे आधार पे क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पे ये प्रोसेसिंग में है, मतलब ये खुल रहा है, ठीक है। चलिए कुछ सेकंड का हम वेट कर लेते हैं खुलने का, ठीक है। अब यहाँ पे जो है देख सकते हैं कि ये खुलने वाला है। और सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आधार फ्यूचर रिकॉर्ड में आपने कोई गड़बड़ी तो नहीं किया, मतलब कुछ गड़बड़ है या नहीं है, ये पूरी जानकारी। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर, ये जो कैप्चर कोड है यहाँ पे डाल के और सिंपली सर्च कर दीजिएगा। सर्च करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक नीचे जो है बता दिया जाएगा कि कोई भी गड़बड़ी होगा तो आपको नीचे बता दिया जाएगा उसको सुधार करने के लिए, ठीक है। ये सबसे पॉइंट है, ये किसानों को हर हमेशा चेक करना चाहिए। जब भी सरकार किस्त भेजती है तो उससे पहले चेक करना चाहिए। अब यहाँ पे एक बड़ा डिसीजन लिया गया दोस्तों कि सिंपली आपको जो है क्या करना है, अपने फ़ोन में जो है P F M S dot N I C dot in check करना है। ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर आप नहीं चेक कर सकते हैं, इसलिए आपको जो है P F M S dot N I C dot in जो कि पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम का गवर्नमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे जाएँ और यहाँ पे जाने के बाद आपको नो योर पेमेंट्स का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है किसान, किसानों को यहाँ पे जो है एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको अपना बैंक का नाम, bank account number, confirm bank account number, ये जो कैप्चर कोड है ये आपको यहाँ पे डालकर सिंपली सर्च कर देना है, ठीक है। समझिए फिर से, बैंक का नाम, bank account number, confirm bank account number, ये जो कैप्चर कोड है यहाँ पे डाल के सर्च कीजिएगा। सर्च करते ही दोस्तों आपको बता दिया जाएगा कि सरकार आपके खाते में दो हज़ार रुपये भेजने वाली है या चार हज़ार रुपये, कितने किस्त का पैसा यहाँ पे भेजने वाली है। पूरी जानकारी आपको यहाँ पे आसानी से दिख जाएगा। तो ये थी दोस्तों प्रोसेस। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। जय हिंद दोस्तों।